नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 11 मार्च 2022 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करने वाले हैं। फ्रंट पेज पे अगर हम नज़र डालें तो कल जो इलेक्शंस के रिजल्ट्स आए हैं उन्हीं से संबंधित पूरी न्यूज़ है, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हो कि यूपी में 403 सीटों में से बीजेपी को 274 सबसे ज़्यादा सीटें मिल रही है। यहाँ पे पंजाब में 117 में से आपको 92 सीट्स, उत्तराखंड में 70 सीट्स में से बीजेपी को 47 सीट्स, इसी तरीके से गोवा में भी हाईएस्ट जो सीट्स मिली है वो बीजेपी को मिली है 20 आउट ऑफ 40। मणिपुर में भी इसी तरीके से बीजेपी को 60 में से 32 सीटें मिली हैं। तो ओवरऑल अगर देखें तो यहाँ पर 1 2 3 4 और ये 5, इन पाँच, इन चार स्टेट्स में, पाँच क्यों बोल रहा हूँ, इन चार स्टेट्स में बीजेपी गवर्नमेंट बना रही है और यहाँ पर आम आदमी पार्टी बना रही है। ठीक है, तो रिजल्ट्स के बारे में यहाँ पर सारी चीज़ें बताई जा रही है। ठीक है, कांग्रेस जो है वो बहुत बुरे तरीके से हारी है, या फिर कह सकते हो कि अच्छी सीटें या जो परफॉर्मेंस है अप टू the mark नहीं रह पाई है। तो ऐसे में एक तो एलिगेशन ये आ रहे हैं कि जो गांधी फैमिली या गांधीज़ हैं उनको अब हट जाना चाहिए, और राहुल गांधी के ख़िलाफ़ में इस तरीके से एक और एक कहता ना स्ट्रॉन्ग एविडेंस मिल गया है कि अभी उनकी लीडरशिप है वो इतनी फीकी पड़ चुकी है। एक लास्ट अटेम्प्ट जो था वो प्रियंका गांधी की लीडरशिप में था, पर वो भी अब कहीं ना कहीं फेड आउट हो चुका है इस इलेक्शन के बाद में। दूसरा, दूसरे जो लीडर्स हैं कांग्रेस में, G twenty three, group of twenty three leaders, वो क्या है, राहुल गांधी की लीडरशिप को हटाना चाहते हैं, या फिर गांधीज़ की बजाय जो कांग्रेस पार्टी है, जो कि इंडिया की सबसे पुरानी ओल्डेस्ट पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी, वहाँ पर लीडरशिप को चेंज करने के लिए पार्टी की इंटरनल डेमोक्रेसी, इंटरनली डेमोक्रेटाइज करना चाहते हैं। इसका मतलब ये कि जो भी एलिजिबल इंडिविजुअल्स हैं, कैपेबल लीडर्स हैं, उनको लीडर के रोल पे आगे लाया जाए कांग्रेस में, ये डिमांड की जा रही है जी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री ग्रुप के द्वारा। ठीक है, तो इस तरीके से अभी कांग्रेस का तो हाल है ख़राब। और आपको पता है कि जम्मू कश्मीर से जो लीडर्स की अगर बात करें, ठीक है, उनमें जो आज़ाद हैं वहाँ के लीडर, ठीक है, गुलाम नबी आज़ाद, उन्होंने कहा कि मेरा हार्ट है वो बहुत ज़्यादा ब्लीड कर रहा है इस तरीके से कि मतलब इतनी बुरी डिफीट हमारी हो रही है बैक टू बैक चुनाव में। ठीक है, आप देखो 2014 से लेकर अभी तक लगभग 45 इलेक्शंस हो चुके हैं। उन इलेक्शंस में कांग्रेस को केवल 5 चुनाव में ही जीत मिली है, बाकी 40 इलेक्शंस में कोई दूसरी ही पार्टी, जिनमें मेजरली तो देखें तो बीजेपी ही जीत रही है। ओके, ये ट्रेंड है पिछले अगर हम 8 से 10 साल की अगर बात करें तो।
एक टाइम था जब कांग्रेस जो थी वो डिक्लाइन पे जा रही थी नाइनटीन नाइन्टीज़ में, फिर सोनिया गांधी ने कमान संभाली और उसके बाद में बैक टू बैक एक के बाद में एक लगभग नौ स्टेट्स में इलेक्शंस जीते और फिर उसके बाद में यूपीए गवर्नमेंट भी स्टैब्लिश की जिसमें कांग्रेस मेन लीडिंग पार्टी हुआ करती थी 2004 में और 2009 में, ठीक है। फिर उसके बाद में जैसे नरेंद्र मोदी की पॉलिटिक्स में मतलब एक तरीके से नेशनल पॉलिटिक्स में एंट्री हुई गुजरात को छोड़ने के बाद में 2014 में, तब से अभी तक देखें तो लगातार डिफीट पे डिफीट मिलती चली जा रही है कांग्रेस को। तो यहाँ पर ये चीज़ तो क्लियर है कि पार्टी को इंटरनली रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है, जिनमें एक तो क्या है कि जो कैपेबल एनफ लीडर्स हैं उनको आगे लाया जाए। तो इस तरीके की बातें यहाँ पर चल रही है। बाकी तो रिजल्ट से रिलेटेड ही सारी बातें बताई जा रही है। आगे चलते हैं। पेज नंबर चार पे हमारे पास में दो तीन न्यूज़ हैं, उनको हम देखेंगे। पहली तो न्यूज़ है वो है कि पाकिस्तान ने ये कहा है कि इंडिया की एक अनआर्म्ड मिसाइल जो है वो पाकिस्तान की ज़मीन पर लैंड कर गई, ठीक है। तो अभी तक तो देखो इंडिया की तरफ से कोई रिस्पॉन्स इस बात पर आया नहीं है। अनआर्म्ड मतलब कोई भी हार्म पहुंचाने वाला सिस्टम तो था नहीं, बाकी हाँ मिसाइल थी, बोलो वो इंडिया से लॉन्च हुई और पाकिस्तान में आकर के लैंड कर गई। तो वहाँ पर आ, कोई ह्यूमन कोई ह्यूमन लाइफ का तो लॉस नहीं हुआ, पर हाँ आ, कुछ कुछ एक इंफ्रास्ट्रक्चरल चीज़ें थी, जैसे फॉर एग्जांपल एक दीवार की बात कर रहे हैं वो टूट गई ऐसे, तो थोड़ा सा इस पर नज़र डालेंगे। दूसरी यहाँ पर देखो कि रेलवे में अभी आपको पता है ना इसी साल 2022 के जनवरी मंथ में किस तरीके से प्रोटेस्ट आउटब्रेक हुआ था यूपी, बिहार, झारखंड, ठीक है। तो उसको करेक्ट आउट करने के लिए रेलवे ने कह दिया कि अब हम रिक्रूटमेंट प्रोसेस में चेंज लेकर के आएंगे। वो चेंजेस क्या लाए जा रहे हैं वो देखेंगे। इसके अलावा इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन जजेस, इसके बारे में भी हम यहाँ पर जानेंगे। तो ये तीन न्यूज़ है, तीनों को देखते हैं। तो पहली जो न्यूज़ है वो ये कि पहली बार इंटरनेशनल डे ऑफ जजेस ऑब्जर्व किया गया इंडिया में और थ्रू आउट वर्ल्ड। बेसिकली 28 मार्च 2021 को कतर के द्वारा ये रेजोल्यूशन लाया गया था यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में कि जी 10 मार्च जो है, 28 अप्रैल को ये रेजोल्यूशन लाया गया था कतर के द्वारा, ठीक है, कि 10 मार्च को हमें अब हर साल से इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन जजेस के तौर पे ऑब्जर्व करना चाहिए और इंडिया ने भी इस रेजोल्यूशन को सपोर्ट किया था। तो ऐसे में कल 10 तारीख थी, तो 10 तारीख को हमारी जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है एन वी रमन्ना जी, वो इसी तरीके से ये इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन जजेस को ऑब्जर्व कर रहे थे, सेलिब्रेट कर किया जा रहा था। तब उन्होंने ये बताया कि हमने अभी रिसेंटली हाई कोर्ट्स में जजेस के तौर पे अपॉइंटमेंट के लिए अराउंड 192 कैंडिडेट्स के नेम्स रिकमेंड किए हैं। उनमें से 37 नेम्स तो वुमेन वुमेन्स के हैं और उनमें से सरकार ने अपॉइंट की कितनी है, 17। मतलब 192 कैंडिडेट्स के नेम भेजे, उनमें से 17 मतलब टोटल 37 कैंडिडेट्स के नेम रिकमेंड हुए, बट अपॉइंटमेंट 17 का किया गया है। अभी भी जो है लिस्ट अभी भी होल्ड पे है बहुत सारी, ठीक है। तो ये चीज़ क्या शो करती है कि यहाँ पर एन वी रमन्ना जी ये कह रहे हैं कि हम हम अपनी तरफ से पूरी कोशिशें कर रहे हैं कि जुडिशरी में वुमेन रिप्रेजेंटेशन इंक्रीज हो, पहली चीज़। दूसरा, अगर हम देखें यहाँ पर कि इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन जजेस ये क्यों ऑब्जर्वेंस में लाया गया है कि लीगल सिस्टम में जो कि अंडर रिप्रेजेंटेड अंडर रिप्रेजेंटेड हैं, वहाँ पर वुमेन की रिप्रेजेंटेशन अंडर रिप्रेजेंटेशन है, तो उसको थोड़ा सा इंक्रीज़ करना, जिससे कि एक तो जो जेंडर बेस पे डिस्क्रिमिनेशन होता है वो रुक पाएगा, और एक जो इंक्लूसिव मैनर में एक होती है ना, इंक्लूसिव जस्टिस का एक कॉन्सेप्ट होता है, इंक्लूसिविटी, ठीक है, तो उस चीज़ को प्रमोट करने के लिए भी यहाँ पर जो है जुडिशरी अपनी तरफ से एफर्ट्स कर रही है। अभी अगर हम देखें तो इनकम्बेंट, that means currently जो भी अपॉइंटेड वुमेन जजेस की बात करें तो ओवरऑल जो हाई कोर्ट्स में टोटल जजेस की स्ट्रेंथ है ना, उसमें लगभग 11.8% वुमेन जजेस हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो हमें देखनी थी, ये आप ज़रूर ध्यान रखें। First ever international day of women जजेस, तो इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन जजेस कौन से दिन को ऑब्जर्व किया गया? 10 मार्च। पिछले साल रेजोल्यूशन लाया गया, रेजोल्यूशन लाने वाला कंट्री कतर था, लाने वाली डेट थी 28 अप्रैल, और इसको इंडिया ने भी सपोर्ट किया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ थी, ये हमने देखी। अगली न्यूज़ है देखो, पाकिस्तान के द्वारा जो क्लेम किया जा रहा है कि इंडिया की तरफ से एक मिसाइल आई और हमारे इधर ज़मीन में लगभग जो इंटरनेशनल बॉर्डर है उससे 124 किलोमीटर अंदर आकर के स्ट्राइक कर गई। और ये बताया जा रहा है कि हरियाणा के सिरसा से ये लॉन्च हुई थी और यहाँ पर आकर के लगभग चालीस हज़ार फीट की हाइट से ये फिर बाद में नीचे आकर के स्ट्राइक कर गई। वैसे तो देखा जाए तो पाकिस्तान में कोई ह्यूमैनिटेरियन Crisis नहीं आया इससे, पर पाकिस्तान का ये कहना है कि ये इंडियन सॉइल से उड़ती हुई जो मिसाइल है वो आई थी, पर हमारी तरफ से ना तो एयरफोर्स ने ना डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से कोई यहाँ पर आउटपुट या फिर कह सकते हैं ना रिस्पॉन्स अभी तक दिया नहीं गया है। ये बताया जा रहा है कि ये मिसाइल जो थी एक तरीके से टू पॉइंट फाइव से थ्री मैक्स स्पीड से, मतलब साउंड की स्पीड से लगभग ढाई से तीन गुना स्पीड से उड़ती हुई आई और स्ट्राइक कर गई। वैसे अगर देखा जाए ना तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में 2005 में एक एग्रीमेंट हुआ था। उस एग्रीमेंट में ये था कि अगर कोई भी कंट्री इन दोनों कंट्रीज़ में से अगर मिसाइल टेस्टिंग की जाती है किसी भी कंट्री के द्वारा, तो जिस दिन टेस्ट किया जाए ना उस दिन टेस्ट से टेस्ट के कम से कम तीन दिन पहले दूसरे कंट्री को ये इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। जैसे अगर मान लो इंडिया मिसाइल टेस्टिंग करे तो पाकिस्तान को तीन दिन पहले बता देगा कि जी हम जो हैं वो मिसाइल टेस्ट करने वाले हैं, ठीक है। इससे क्या है, वो अपनी तरफ से अलर्ट हो सके। अब इसमें क्या हो सकता है कि surface to surface missile testing भी हो सकती है, लैंड टू सी या फिर जो लॉन्च व्हीकल हम यूज़ करते हैं लैंड पे सी पे, उनसे भी हम टेस्टिंग कर सकते हैं। साथ में ये भी देखा जाएगा कि जो टेस्टिंग की जा रही है वो इंटरनेशनल बॉर्डर या एलओसी इससे कम से कम 40 किलोमीटर की दूरी पे वो लॉन्चिंग की जाएगी मिसाइल की, और लॉन्चिंग के बाद में जैसे ही मिसाइल इम्पैक्ट करे वो इम्पैक्ट एरिया इंटरनेशनल बॉर्डर या फिर एलओसी, इन दोनों से, इंटरनेशनल बॉर्डर और एलओसी का कॉन्सेप्ट अभी हम मैपिंग में देखेंगे, इन दोनों से अगर देखें तो कम से कम 75 किलोमीटर दूर लोकेट होना चाहिए इम्पैक्ट एरिया। पर ये जो एग्रीमेंट है ये हमने देख लिया 2005 में साइन हुआ था, पर अभी तक देखो पाकिस्तान ने जो एलिगेशंस लगाए हैं या फिर जो क्लेम किया है वो अभी तक इंडिया की तरफ से कोई रिस्पांस आया नहीं है। बाकी देखते हैं क्या डिटेल्स हैं, सच्चाई क्या है, वो टाइम बताएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो हमें देखनी थी, वो देखा हमने। आगे देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़ है। देखो प्रोटेस्ट हुए थे अभी रेलवे रिक्रूटमेंट को लेके, तो उनको ध्यान में रखते हुए रेलवे मिनिस्ट्री ने अभी नई गाइडलाइंस रिलीज़ की हैं, जिसमें ये कहा है कि जो जॉब एस्पिरेंट्स थे जिन्होंने अभी हड़ताल की थी या एक तरीके से प्रोटेस्ट किया था, मेनली ये फोकस था यूपी, बिहार और झारखंड वाले एरिया में, तो उन एस्पिरेंट्स की डिमांड को पूरा करने के लिए यहाँ पर ये कहा गया है कि जितनी वैकेंसीज होगी अब उनका 20 टाइम्स मतलब 20 गुना कैंडिडेट्स को जो है वो शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। और ये एग्ज़ाम होती है रेलवे की जिसको बोला जाता है non technical popular category, NTPC की एग्ज़ाम है, ठीक है। अभी तक जो देखा जाए तो 3.84 लाख कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया था, अब बोले उसको बढ़ा करके 7 लाख तक कर दिया जाएगा। कंट्रोवर्सी क्या थी कि दो कैटेगरीज में एग्ज़ाम होनी थी, वैसे तो बहुत सारी कैटेगरीज थी, पर जो एक कॉन्फ्लिक्ट था वो क्या था कि एक तो कैटेगरी थी जिसमें क्वालिफि मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन लेवल था, और दूसरी तरफ जो कैटेगरी थी वो थी क्लास ट्वेल्थ की। तो ऐसे में क्लास ट्वेल्थ के जो एलिजिबल इंडिविजुअल्स थे जो इस एग्ज़ाम के लिए जा रहे थे अपने लेवल के हिसाब से, तो उनका ये ऑब्जेक्शन था उस टाइम पर कि जी आप हमारे एग्ज़ाम में इन ग्रेजुएटेड इंडिविजुअल्स को क्यों अलाउ कर रहे हो। एक तो ऑब्जेक्शन ये था। दूसरा ऑब्जेक्शन ये था कि यहाँ पर आपने जो नंबर ऑफ वैकेंसीज जितना आपने बोला था कि टोटल जितनी वैकेंसी है उनके 15 टू 20 टाइम्स मल्टीप्लाई में आप शॉर्ट लिस्टिंग करोगे, वो आपने कितनी बहुत कम कर दी। तो ऐसे में ये दोनों वजह थी कि एक तो ग्रेजुएशन किए हुए इंडिविजुअल्स क्लास ट्वेल्थ लेवल पे एग्ज़ाम दे रहे थे, तो उनका ये कहना था क्लास ट्वेल्थ वालों का कि हमारी जो अपॉर्चुनिटीज़ है उनको ग्रैब कर ले जाते हैं ये ग्रेजुएशन वाले जो इंडिविजुअल्स हैं जिन्होंने ग्रेजुएशन कर रखी है। और दूसरी तरफ ये ऑब्जेक्शन था कि नंबर ऑफ़ कैंडिडेट जिनको शॉर्टलिस्ट किया गया वो बहुत कम थे, उनको बढ़ाओ। तो अभी उन्हीं चीज़ों पर ध्यान देते हुए सरकार ने ये कदम उठाए हैं, ठीक है। तो बेसिकली मेन जो फोकस है वो तो है लेवल वन या फिर ग्रुप डी भी बोला जाता है उसकी एग्ज़ाम के लिए। अब उसमें एक क्या था कि पहले तो टू स्टेज एग्जामिनेशन होती थी, प्रीलिम्स और फिर मेंस, एक तरीके से एक एग्जाम हो गया, फिर शॉर्ट लिस्टिंग हो गई, फिर दूसरी एग्जाम हो गई।
जबकि अब क्या कर दिया गया था, अभी जो रिसेंट जो एग्जाम हुई जिसके बाद में प्रोटेस्ट आउटब्रेक हुआ, उसमें कंप्यूटर लेवल पे, कंप्यूटर के बेसिस पे एग्जाम, मतलब ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करवाई थी, ठीक है। टोटल वैकेंसीज जो थी वो पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी, अब इसको आप बीस से मल्टीप्लाई कर दो, उतनी ज़्यादा वैकेंसीज देनी थी, पर शॉर्ट लिस्टिंग इतनी हुई नहीं, इस चलते फिर प्रोटेस्ट हो गए। अब सरकार ने बोला है कि हम बीस गुना नई बीस गुना जो है शॉर्ट लिस्टिंग करेंगे जितनी भी वैकेंट पोस्ट हैं उनके उनके हिसाब से। इसमें जिन लोगों ने ऑलरेडी क्वालिफाई कर लिया ना, जो ऑलरेडी रिजल्ट आया हुआ है, वो लोग तो देखो ऑलरेडी अपने लेवल को क्लियर कर चुके हैं। और जो एडिशनल जो भी सीट्स अब ऐड होंगी ना, जैसे अभी हमने देखा 3.84 से बढ़कर के 84 लाख से बढ़कर के 7 लाख तक शॉर्ट लिस्टिंग होगी, तो जो एडिशनल 3.84 लाख तो ऑलरेडी हो रखे हैं शॉर्ट लिस्ट, वो तो उनका तो वैसे की वैसे मेंटेन रहेगा, वो आगे अपनी प्रोसेसिंग में कंटिन्यू लगे रहेंगे। और एडिशनल जो भी अब शॉर्ट लिस्टिंग होगी उनके लिए अब नया रिजल्ट डिक्लेयर होगा। तो ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। आगे चलते हैं, Explained page पे अगर नज़र डालें तो वही इलेक्शंस का ही सारा माहौल चल रहा है। और ये वाला आर्टिकल हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि कांग्रेस जो है वो कितने बुरे Crisis से अभी निकल रही है, ठीक है। इसके आगे हम चलते हैं नेक्स्ट पेजेस पे, इकोनॉमी पेज पे देखो एक न्यूज़ तो यहाँ पर है, एक क्रेडिट एजेंसी है मॉर्गन स्टैनली, उसके द्वारा ये बताया गया है कि एक तो इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ है दो हज़ार बाईस तेईस का जो फाइनेंशियल ईयर है, जिसको फाइनेंशियल ईयर 23 भी बोला जाता है, बोला जाएगा, तो उसमें इंडिया की बोला जीडीपी ग्रोथ रेट रहेगी 7.9%। मतलब पहले जो कयास लगाए जा रहे थे, जो प्रोडिक्शन थी, उसके कंपैरिजन में 5.5% कम, ठीक है। इसके आगे ये बताया जा रहा है कि करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो हमारी जीडीपी का तीन परसेंट तक पहुंच जाएगा, जो कि पिछले 10 सालों में हाईएस्ट होगा, ठीक है ना। अब हमारी जीडीपी का तीन परसेंट अपने आप में बहुत होता है, और वैसे अगर देखें तो बियरेबल लिमिट बताई जाती है कि ढाई से तीन परसेंट तक जब तक कैड कैड रहता है, कैड का मतलब C A D, that means current account deficit. इसका मतलब ये हो गया कि जो भी हम इंटरनेशनली लेन देन करते हैं ना एक साल में गुड्स और सर्विसेज में, उनका पेमेंट करना, हमने जो इंपोर्ट किया उसका पेमेंट किया और जो एक्सपोर्ट किया उसका हमने पेमेंट रिसीव किया, तो उसका जो ओवरऑल बैलेंस है उसमें हम एक डेवलपिंग कंट्री होने के नाते हमारे यहाँ पर ज़्यादातर इंपोर्ट ज़्यादा है, ठीक है, एक्सपोर्ट के कंपैरिजन में इंपोर्ट ज़्यादा है। तो इस केस में क्या हो जाता है, करंट अकाउंट डेफिसिट, डेफिसिट का मतलब घाटा, ठीक है। तो इस ये चालू खाता घाटा है ना, ये तीन परसेंट तक पहुंच जाएगा, जो कि दस साल में, पिछले दस सालों में हाईएस्ट लेवल होगा। बाकी एक ज़माना था जब मनमोहन सिंह जी की सरकार चलती थी और उस टाइम पे ग्रेट डिप्रेशन आया, हाँ ग्रेट डिप्रेशन तो क्या ये आया था, सब प्राइम Crisis 2008 में, उस टाइम पर इस इस तरीके से हमारा कैड जो था वो बढ़ गया था। ठीक है, इसके पीछे कारण बहुत सारे हैं। एक तो रुपी का लगातार डिक्लाइन करना है, एक इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की प्राइसेस का राइज होना है, तीसरा हमारे यहाँ पर इन्फ्लेशन राइज होना है। ये बहुत सारे कारण हैं जिसकी वजह से करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ेगा और हमारी जो जीडीपी ग्रोथ है वो 0.5 परसेंट या फिर कह सकते हैं 50 बेसिस पॉइंट रिड्यूस कर दी गई है, ये मॉर्गन और स्टैनली के द्वारा। ठीक है, तो ये प्रेडिक्शंस है। वैसे इसके आगे अगर देखें तो यूएसए में भी इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, ये हमने देख लिया था, पिछले 40 सालों की हाईएस्ट लेवल पे चल रही है 7.9%। ठीक है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के हिसाब से। और हमारे यहाँ पर कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के हिसाब से देखें तो हमारे यहाँ पर सिक्स सिक्स परसेंट से तो प्लस में आ चुके हैं। आरबीआई को जो टारगेट दिया हुआ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा फोर प्लस माइनस टू परसेंट का, उससे तो देखो हम थोड़ा सा ज़्यादा ही इन्फ्लेशन पे चल रहे हैं। इसके आगे अगर देखें तो अमेज़ॉन ने देखो अपने स्टॉक को स्प्लिट किया है। इसका मतलब ये है कि मार्केट में अमेज़ॉन का एक शेयर जितने रुपए का बिकता है ना, जितने डॉलर्स या जितने रुपए का, उसका अब एक का बीस कर दिया है, मतलब बीस टुकड़ों में एक शेयर को डिवाइड कर दिया। मान लो अमेज़ॉन ने सौ शेयर्स लॉन्च कर रखे हैं मार्केट में, एक क्रूड एग्जांपल लेते हैं हम, ठीक है, सौ शेयर्स लॉन्च कर रखे हैं और वो सौ शेयर्स की अमेज़ॉन की जितनी वर्थ है उस हिसाब से उन शेयर्स में वैल्यू डिवाइड हो जाएगी। अमेज़ॉन की वैल्यू मान लो 500 करोड़ रुपए, होने को तो बहुत है, कोई वही नहीं है, तो 500 को आप इस डिवाइड करो तो एक कितने का हो गया, लगभग 5 करोड़ रुपए का एक शेयर हो गया। वैसे इतना महंगा नहीं होता, मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ आपको, ये समझो, ठीक है। मतलब अपनी वर्थ के हिसाब से अमेज़ॉन ने, जितना अमेज़ॉन की वर्थ है उसके हिसाब से अमेज़ॉन ने 500 करोड़ के शेयर्स लॉन्च किए और शेयर की क्वांटिटी हम काउंट करें तो वो 100 है, तो एक शेयर कितना का हो गया, 5 करोड़ का। अब ये 5 करोड़ का है या फिर एक शेयर की वैल्यू देखें तो कितनी ज़्यादा है, तो यहाँ पर जो नए इन्वेस्टर्स हैं वो अट्रैक्टेड फील नहीं करते। तो इस केस में क्या करेगी अमेज़ॉन कि बोला 5 करोड़ नहीं, हम अब तो एक शेयर जो 5 करोड़ का था अब उसको 20 में डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। अब 20 में डिवाइड करोगे तो आप देख लो कि 5 करोड़ डिवाइडेड बाई 20 इतने रुपीस का अब एक शेयर लॉन्च कर देगा या इतने डॉलर का ये लॉन्च कर देगा, मतलब एक शेयर को डिवाइड कर दिया 20 पार्ट्स में। अब इससे क्या होगा, शेयर की वैल्यू डाउन हो गई ना, और एक सस्ते में शेयर खरीदना पॉसिबल हो पाएगा। तो नए जो इन्वेस्टर्स हैं उनको अट्रैक्ट करने का एक ये तरीका होता है। तो इसके पहले अमेज़न ने 1999 में भी किया था और अभी फिर से किया है। अभी रिसेंटली अमेज़न से पहले जो अल्फ़ाबेट है ना, अल्फ़ाबेट जो कंपनी है उसने भी इसी तरीके से शेयर को स्प्लिट किया था। और स्प्लिट करने का एक ही वजह होती है इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना, जिससे कि शेयर की वैल्यू डाउन हो जाए और सस्ते में शेयर मिले तो कोई भी इन्वेस्ट करने के लिए फील अच्छा करेगा। इसके अलावा यहाँ पर है जो यूरोपियन सेंट्रल बैंक है, उसके द्वारा ये क्लियर कर दिया गया है कि हम नियर टाइम में तो देखो इंटरेस्ट रेट्स को राइज नहीं करने वाले हैं। ये इंग्लैंड का बैंक नहीं है, सेंट्रल इंग्लैंड का सेंट्रल बैंक नहीं है, ये यूरोपियन सेंट्रल बैंक है, ठीक है, क्योंकि यूके तो देखो सेपरेट हो ही गया ना यूरोपियन यूनियन से। तो ऐसे में यूरोपियन जो सेंट्रल बैंक है उसकी चेयर हैं, प्रेसिडेंट हैं, जिनका नाम है क्रिस्टीना लगार्ड। उन्होंने ये कहा है कि हम आने वाले टाइम पे अभी नियर फ्यूचर में तो इंटरेस्ट रेट्स राइज करेंगे नहीं, ठीक है, बाकी बाद में देखेंगे, क्योंकि जिस तरीके से इंटरेस्ट रेट यूएसए के फेडरल रिजर्व ने राइज करने की जैसे सिग्नल दिए हैं, तो आप देख लो किस तरीके से हमारे जैसे डेवलपिंग कंट्रीज से पैसा बाहर निकलना शुरू हो गया, ठीक है। जो इन्वेस्टमेंट आया था फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स के द्वारा, वो पैसा कितना ज़्यादा निकल चुका है। पिछले छः सात महीनों में लगभग दो लाख करोड़ रुपए तक का अमाउंट के इक्वलेंट डॉलर्स हैं वो बाहर निकल चुके हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। आगे चलते हैं वर्ल्ड पेज पे। वर्ल्ड पेज पे देखो, एक तो रशिया ने हदें पार कर दिया, वो ये कि एक हॉस्पिटल को अटैक कर दिया, जिसकी वजह से और ज़्यादा नाराज़गी आ गई है यूक्रेन में, और जिसके चलते बातचीत है वो एक बार रुक गई दोनों कंट्रीज़ के बीच में। दूसरी तरफ यूनाइटेड स्टेट्स के हाउस ने, that means वहाँ की जो कांग्रेस है, वहाँ से 13.6 बिलियन डॉलर का यूक्रेन को सपोर्ट देने का प्रोविज़न पास कर दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा रिफ्यूजी Crisis है वो लगातार चलता चला जा रहा है। और इधर आप देख सकते हो कि साउथ कोरिया में अभी प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुए हैं, तो उस इलेक्शन में नए प्रेसिडेंट के तौर पे इलेक्ट होकर के आए हैं साउथ कोरिया में यून सुक योल, ठीक है। तो यून सुक योल जो हैं वो कंजर्वेटिव हैं, कंजर्वेटिव पार्टी से बिलोंग करते हैं। कंजर्वेटिव का मतलब हो गया एक तरीके से राइटिस्ट पार्टी होती है ये, ठीक है, कि भाई जो चीज़ें हैं हमारे पास में उन चीज़ों को हम जल्दी से चेंज नहीं होने देंगे, ठीक है। कंजर्वेटिव का मतलब ये हो गया, राइट। इसके अलावा नेपाल में जापान ने, जापान के द्वारा 22.5 मिलियन डॉलर्स की सपोर्ट दी जा रही है नेपाल में एक वाटर प्रोजेक्ट पे, ठीक है। तो ये अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके आगे अगर देखें तो ये जो नेपाल में सपोर्ट दिया जा रहा है जापान के द्वारा 22.5 मिलियन डॉलर्स का, तो आप ये मानो कि यहाँ पर एक सिटी है जिसका नाम है विराटनगर सिटी, उसको सब ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी अवेल कराने के लिए ये एफर्ट्स हैं। अब हम देख लेते हैं जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी उनसे रिलेटेड मैपिंग को। ये आपके सामने स्क्रीन है वेस्ट एशिया की, इसमें आप देख सकते हो यहाँ पर ये तो है देखो गुजरात हमारा इंडिया, ये आ गया पाकिस्तान, पाकिस्तान का पोर्ट कराची, और यहाँ पर ग्वादर पोर्ट, ठीक है, जो कि चाइना डेवलप कर, कर चुका है बहुत हद तक, ठीक है। ये है गल्फ ऑफ ओमान, और ये है एक तरीके से आप देख सकते हो बहुत ही नैरो वाटर स्ट्रेट है जो कि पर्शियन गल्फ और इधर आप देख सकते हो अरेबियन सी या गल्फ ऑफ ओमान को ज्वाइन करती है।
जिसका नाम है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये ओमान, ओमान का ये पार्ट छोटा सा इधर ऊपर की तरफ है, थोड़ा सा ध्यान से देखें आप यहाँ, तो ओमान और इधर ऊपर है ईरान, इन दोनों को डिवाइड करती है, सेपरेट करती है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज। साथ में आप हमारा कंटेक्स्ट है वो है कतर। कतर ये यहाँ पर एक छोटा कंट्री है, ये आप देख सकते हो, ठीक है। इसके पास में एक छोटा आइलैंड कंट्री और है बहरीन, ओके। ये यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और यहाँ पर है दुबई। वैसे यूएई की कैपिटल अबू धाबी है, आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। इसके अलावा ओमान, ओमान की कैपिटल ये है मस्कट। इसके अलावा यहाँ पर नीचे यमन, यमन की कैपिटल है सना, यहाँ पर है ये, ठीक है। ये इधर रेड सी आ गया और इधर नीचे की तरफ जो वाटर बॉडी है जो कनेक्ट करती है रेड सी को अरेबियन सी से, बाब अल मंदेब, ठीक है, गल्फ ऑफ एडन भी बोला जाता है उस एरिया को पर्टिकुलर, ठीक है। बाब अल मंदेब जो है एक तरीके से वाटर स्ट्रेट है जो कि रेड सी को अरेबियन सी से ज्वाइन करती है, ठीक है। इसके आगे यहाँ पर देखोगे रेड सी, फिर इधर सुएज केनाल, इधर से ये कनेक्ट करती है मेडिटेरेनियन सी और रेड सी को, ओके। और बाकी इधर वाला जो मैप है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है इस वाले एरिया की पर्टिकुलरली अगर हम बात करें। आप ये कंट्री देखो जॉर्डन, जॉर्डन है ये कंट्री, इधर थोड़ा सा ओपन हो रहा है इस वाले एरिया में, अरेबियन रेड सी वाले पोर्शन की तरफ। बाकी इस तरफ मेडिटेरेनियन सी से कोई लिंक नहीं है जॉर्डन का। दूसरा आप सीरिया देख सकते हो, सीरिया की कोस्टल लाइन है थोड़ी सी। फिर ये लेबनान देख सकते हो, लेबनान की कैपिटल है बेरूत, सीरिया की है डमस्कस, ठीक है। ऐसे में बेरूत है वो भी एक कोस्टल सिटी है। आप इधर देख सकते हो इसराइल, इसराइल जिसकी कैपिटल यहाँ पर दी हुई है यरूशलेम, ठीक है। और वैसे पैलेस्टीन है ही, ओके। तो ये कंट्रीज हैं इधर। तो मेडिटेरेनियन सी से कोस्टल लाइन शेयर करने वाले कंट्रीज़ का अगर नाम देखें तो इधर इजिप्ट, फिर इसराइल आ जाता है, फिर लेबनान, फिर सीरिया और फिर ऊपर आ गया टर्की। ये कंट्रीज़ हैं। जॉर्डन इधर नहीं शेयर करता अपनी कोस्टल लाइन। इसके अलावा इधर इराक की बात करें तो इराक वैसे तो पूरा का पूरा लैंडलॉक है, बट यहाँ पर एक छोटी सी स्ट्रिप आप देख सकते हो जो कि पर्शियन गल्फ में ओपन हो रही है। इसके अलावा कुवैत यहाँ पर आप देख सकते हो, इधर से ये ओपन हो रहा है, ठीक है। और ईरान ऊपर देख ही रहे हो आप। तो ये है पूरा का पूरा सिनेरियो जो हमें समझना था इस मैप के थ्रू। आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट जो मैप है वो है इंडिया पाकिस्तान। देखो इधर आप देखोगे तो हम जो पॉलिटिकल मैप देखते हैं वो हमारे सामने आता है इस तरीके से अपीयर होता हुआ, बट अगर रियल सेंस में देखें तो ये इधर वाला जो पोर्शन है जिसको अक्साई चिन बोला हुआ है वो तो देखो 1962 के बाद में चाइना ने ग्रैब कर रखा है इलीगली। दूसरी तरफ अगर देखें तो ये वाला जो पोर्शन है इधर वाला जिसको मैं एनसर्कल कर रहा हूँ अभी, ये वाला है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, जिसमें नीचे की तरफ तो है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का जो जम्मू एंड कश्मीर का हिस्सा है वो, और ऊपर वाला जो पोर्शन है जिसको हम बोलते हैं गिलगिट एंड बाल्टिस्तान, ठीक है। तो इन दोनों रीजन्स को सेपरेट करने वाला एरिया, तो ये जो लाइन है ना, ये वाली लाइन, ये है लाइन ऑफ कंट्रोल, ठीक है। और ये जो लाइन है इधर जो सेपरेट कर रही है ये है L A C, line of actual control.
तो ऐसे में ये तो हो गई LOC, लाइन ऑफ कंट्रोल। दूसरा इंटरनेशनल बॉर्डर की बात करें तो ये है इंटरनेशनल बॉर्डर यहाँ पे, ठीक है, जो हम जिसको रेड क्लिफ बॉर्डर बोलते हैं, ठीक है ना। तो जो हमने बात की थी ना कि भाई टेस्टिंग अगर करो तो कम से कम इंटरनेशनल बॉर्डर या एलओसी के 40 किलोमीटर दूरी से लॉन्चिंग करोगे, और वो इम्पैक्ट अगर आ रहा है मिसाइल का तो वो कितना आना चाहिए, कम से कम 75 किलोमीटर दूर होना चाहिए। तो ऐसे में पाकिस्तान की टेरिटरी में वो मिसाइल मिली है और पाकिस्तान क्लेम कर रहा है कि वो इंडियन मिसाइल ही थी। हाँ, वो बात ठीक है कि उस मिसाइल में कोई आर्म, वो आर्म्ड मिसाइल नहीं थी, ना तो न्यूक्लियर वेपन था ना कोई डिस्ट्रक्टिव मटेरियल था उसके साथ में, पर बोले वो इंडियन थी। तो ये चीज़ अभी तक इंडिया की तरफ से रिस्पॉन्ड की नहीं गई है, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पर आ रही है थोड़ा सा। और ये ऊपर देखो, ऊपर वाला ये पोर्शन, ये सक्षम, अ, सक्षगम वैली, सक्षम वैली भी बोला जाता है इसको, ठीक है। सक्षम वैली जो है वो पाकिस्तान ने देखो इसको कैप्चर तो कर ही लिया था, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है उसको, तब से इस सक्षम वैली को गिफ्ट कर दिया चाइना को, ठीक है। तो चाइना की यहाँ पर ज़्यादा पकड़ है। और इधर से काराकोरम नेशनल हाईवे है वहाँ का, वो पास हो रहा है, ठीक है, जिससे क्या है ये ऊपर की तरफ सिंजियान प्रोविंस है ना, जहाँ पर उइगुर मुस्लिम्स हैं, उस एरिया को, अ, एक तरीके से कनेक्ट करती है वो काराकोरम, ये जो हाईवे निकलती है वो किधर से, तिब्बत वाले एरिया से, इस वाले एरिया से, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो हमें देखनी थी। तो देखो जो भी डिस्कशन में इंपॉर्टेंट पार्ट था वो हमने देख लिया है। Thank you very much for watching this video.